Guys welcome back to my YouTube channel TechnoVishwajeet. तो गाइस लेके आ चुका हूँ आप सभी लोगों के लिए origin OS version two theme, और इस थीम में बहुत सारे आपको न्यू फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो आज की वीडियो में बात करेंगे इसी थीम के बारे में और देखेंगे कि कैसे आप अपने वीवो के किसी भी डिवाइस में इस थीम को अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस इसलिए आज की वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि आप लोग वीडियो को स्किप कर देते हैं, जिसके कारण कई लोग अपने मोबाइल में थीम को अपने मोबाइल में अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए आज वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा ताकि आप अपने मोबाइल में इस थीम को ईजिली अप्लाई कर सकें। और साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा। साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ से जाकर टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं।
Easy go.
तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं अपने मोबाइल में origin OS 2.0 के थीम को अप्लाई करना, तो उसके लिए सबसे पहले आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके ये जो थीम फाइल दिया गया उसको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना है। थीम फाइल को डाउनलोड करने के बाद आपको जाना है अपने मोबाइल के फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर पे क्लिक करने के बाद एक बार आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आपके मोबाइल में जो हिडन फाइल है वो जो ऑप्शन है वो अगर इनेबल है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर इनेबल नहीं है तो उसको इनेबल ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है डाउनलोड फोल्डर में। डाउनलोड फोल्डर पे यहाँ पर ओपन कर लेना है और यहाँ पर डाउनलोड फोल्डर आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको जाना है, यहाँ पर अभी हम लोगों ने जो थीम फाइल को पहले डाउनलोड किया था वो यहाँ पर हमें मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं थीम ITG मिल चुका है। तो यहाँ पर हमें लॉन्ग प्रेस करना है और उसके बाद नीचे आपको कॉपी का ऑप्शन मिल जाएगा, कॉपी पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में DWD फोल्डर को ओपन कर लेना है। DWD फोल्डर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको दो फोल्डर मिलेंगे। ऊपर वाला जो फोल्डर है उस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको क्लिक करते रहना है जब तक आपके मोबाइल में चार पांच फोल्डर आ जाए, आपको वहीं पे रुक जाना है। जैसे कि यहाँ पर मुझे छः फोल्डर आ चुके हैं तो यहाँ पर रुक जाना है। उसके बाद आपको अपने मोबाइल का जो टी फोल्डर है, टी फोल्डर यहाँ पर जाना है और इस जो अभी हम लोगों ने थीम फाइल को अभी कॉपी किया था उसको यहाँ पर नीचे पेस्ट पे क्लिक कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर इसको मैंने पहले ही पेस्ट कर दिया था इसलिए कैंसिल कर देते हैं। उसके बाद आपको अपने मोबाइल के जो आई थीम है उसको ओपन करना है। आई थीम को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जाना है लोकल में। लोकल में जाने के बाद एक बार आप अपने मोबाइल के सेटिंग में जाके ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आपका जो आई थीम है उसका वर्जन रहना चाहिए 6.0.0.0। ये अगर आपका ये जो वर्जन है इससे अगर हायर वर्जन है तो आप इस वर्जन को के एपीके को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा आपने जो भी थीम को वहाँ पर कॉपी करते हैं DWD फोल्डर में वो आपके आई थीम में गायब हो जाता है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा है तो आप समझ लीजिए कि आपका जो वर्जन है वो हायर वर्जन है। आप इस वर्जन को डाउनलोड कर लीजिएगा, यूट्यूब पे आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है लोकल थीम में। लोकल थीम में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो हमारा origin O S version two theme है वो हमें मिल जाएगा। ऊपर आपको यहाँ पर चाइनीज शो कर रहा है, इसको मेंशन नहीं करना है। और यहाँ पर देख सकते हैं जो साइज़ है वो लगभग दस एम बी का है, तो इसको हम लोग को सिंपली अप्लाई कर लेना है। तो गाइस यार यहाँ पर हमारे मोबाइल में origin OS version two theme apply हो चुका है। यहाँ पर बात करें, आपने पिछले बहुत सारे आपने देखा था थीम origin os पे, मैंने भी पिछले वीडियो बनाया था origin os पे, लेकिन उसमें बहुत सारे ऐसे फीचर्स थे जो नहीं ऐड किया गया था। लेकिन इस ये जो वर्जन टू थीम है इसमें बहुत सारे न्यू फीचर्स को ऐड किया गया है। सबसे पहले बात करें यहाँ पर होम स्क्रीन के बारे में, तो कुछ इस तरह के वॉलपेपर्स यूज़ किया गया है। यहाँ पर आप ऐप आइकन्स देख ही सकते हैं। यहाँ पर जो भी ऐप आइकन है सेम आपको origin os का कॉपी, सेम टू कॉपी यहाँ पर आपको दिखने को मिल जाता है। जो यहाँ पर आइकन्स वगैरह है वो भी बहुत ही अच्छे दिखने को मिलते हैं। एक चीज़ यहाँ पर आप नीचे मेंशन देख, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर चार जो हमारे ऐप्स हैं उसके जो वॉलपेपर में यहाँ पर आपको कुछ iOS का स्टाइल दिया गया है जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। उसके बाद बात करें यहाँ पर हमारे कंट्रोल सेंटर के बारे में, तो गाइस यार यहाँ पर कंट्रोल सेंटर बहुत ही गजब दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ, यहाँ पर जो स्क्वायर है आपको जितने भी कंट्रोल्स दिख रहे हैं वो को उसको सभी को यहाँ पर कंट्रोल जो है उसको स्क्वायर में कर दिया गया, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। और आपने origin os में देखा ही था वो जो कंट्रोल्स मिलते थे वो आपको स्क्वायर में दिखने को मिलते हैं। और यहाँ पर कलर वगैरह भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ग्रीन मिलता है, यहाँ पर ब्लू मिलता है। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा कंट्रोल सेंटर आपको दिखने को मिल जाता है। और गाइस उसके बाद बात करें हमारे सेटिंग इंटरफेस के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सेटिंग का इंटरफेस है वो भी आपको कुछ origin os की तरह दिखने को मिलता है। यहाँ पर जो आइकन्स आप देख सकते हैं सेटिंग के जितने भी आइकन्स हैं वो भी आपको origin os की तरह दिखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सिस्टम अपडेट का यहाँ पर जो ऑप्शन है वहाँ पर भी आपको origin os का लोगो मिलता है, जिससे कि आपको एक फीलिंग आएगा कि आप अपने मोबाइल में origin os को यूज़ कर सकते कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आप सिस्टम नेविगेशन में जाएंगे तो यहाँ पर जो हमारे कीज़ हैं, जो नीचे आपको की शो करते हैं, वहाँ पर बहुत सारी न्यू की को ऐड किया गया। हमारे मोबाइल में ये सिंपल की रहता था पहले, लेकिन यहाँ पर दो न्यू की को ऐड किया गया। आपने देखा था जो अभी अभी हम लोगों को अपने मोबाइल में एंड्रॉयड 11 का जो अपडेट मिला है वी ट्वेंटी में, उसमें कुछ इस तरह का नेविगेशन बटन यूज़ किया गया है। तो इसलिए यहाँ पर आप ये जो नेविगेशन बटन है उसको भी यूज़ कर सकते हैं अपने मोबाइल में। उसके बाद बात करें गाइज यहाँ पर लॉक स्क्रीन के बारे में, तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पर लॉक स्क्रीन में आपको लाइव वॉलपेपर दिखने को मिलता है जो कि origin os का है। और दिखने में ये जो वॉलपेपर है बहुत ही अच्छा लग रहा है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि कैसे आप अपने मोबाइल में इस जो लाइव वॉलपेपर है उसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको पहले से ही आपको लॉक स्क्रीन में ये जो लाइव वॉलपेपर है वो दिखने को मिलता है। साथ ही साथ ऊपर साइड में यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको छोटा सा एक यहाँ पर जो क्लॉक क्लॉक है वो दिख रहा है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको चार्जिंग एनिमेशन भी दिखने को मिल जाता है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। और देखा जाए तो गाइज ये जो थीम है बहुत ही अच्छा है। जिन लोगों को लाइक origin os की फीलिंग लेना है अपने मोबाइल में, वो इस थीम को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप अलग अलग वॉलपेपर को यूज़ कर सकते हैं, जो विडजेट्स होते हैं origin os को, उसको यूज़ करके एक आपको कंप्लीट origin os की फीलिंग दिखने को मिलेगा। तो गाइज आपको ये थीम कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, और साथ ही साथ इस तरह के अगर आपको थीम्स के रिलेटेड और भी वीडियोस देखना है तो भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और साथ ही साथ गाइस बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।